देखिए राजस्तान के जनता ने मन बना करके कॉंग्रेस की नीतियां, कॉंग्रेस की जो योजनाएं और कॉंग्रेस की जो गूड गवर्नेंस और जो संग्ठन की मैनत, राउल कांदी जी की जो भार जोड़ो यात्रा जिस उदेशे को लेके के की गई थी और खड़गे का नेतरित है, इन सब को मिला करके राजस्तान में भारी बहुमत के साथ में कॉंग्रेस के पक्ष में मतदान हुआ है, और रिजल्ट जो आएंगे वो एक तरीके से चोकाने वाले होंगे, कि हम जो उम्मीद कर रहे हैं, उनसे भी कहीं अधिक कॉंग्रेस के पक्ष में जान के थे और कारिय करताओं ने जो मैनत किये दिन रात कून पसीना एक किया है, और हमारे नेतरी तो ने, खड़गे साथ ने, राहूल गांदी जी ने, प्रेंका गांदी जी ने, जो कंपेनिंग यहां पर की है, और मुकल वासनिक जी और रंदावा साथ और जो डटे रहे हैं और सबने सब के साथ में समबाद काईम करके और लोगों को मोटिवेट किया, तो मैं समझता हूँ कि इन सब के कारण से हम लोग आज सत्ता में दुबारा आ रहे हैं बाजबा के पिछे रहने का क्या कारण रहा है? बाजबा तो पहले दिन से आपस में जगड रही थी, बाजबा की कोई नीटी नीटी, उसके बास कोई एजंडा नहीं था, पांस साल में उसने कोई ऐसा विपक्ष की भूमिका में कुछ किया नहीं, वो तो मुंगेरी लाल के हैसीन सपने देख रहे थे, आड़ दसे मुख चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, और एक सीड़ जीतानी की एक समता नहीं रखते हैं, राजेंदर जी राठोड साहब हैं, वो खुद चुनाव हार रहे हैं, और यहां वसंदरा राजे जी के साथ में जिस प्रकार से पांस साल इन्हों ने किया, तो मैं समझता हूँ कि उनक आए कम नहीं कर पाए, किसान की आमदनी दुगनी करने की दो बात छोड़िये, किसान के साथ में जो दुर्वियवार हुआ, वो सब मुद्धे भी लोगों के सामने थे, कि मैं दस साल दे दिया इस मोदी जी को, मोदी जी ने किया क्या, एक दिन मीडिया में आके नहीं बता देश के प्रधान मंतर को बताना चाहिए, कि हमने देश के लोगों के लिए ये किया, और आगे आने वाले समय में हम ये वीजन रखते हैं, कि ये इस देश में करने वाले हैं लोगों